नमो नमः। श्रीमद्भगवत गीता। आज की इस वीडियो में हम आपको भगवत गीता के बारे में संक्षेप में बताएंगे। गीता का सामान्य परिचय, भगवत गीता की मूलभूत शिक्षाएं, गीता के अनुसार आत्मतत्व और गीता में वर्णित चतुर्दश यज्ञ यानी कि चौदह यज्ञ, इन सब के बारे में हम आपको संक्षेप में बताएंगे। सबसे पहले समझते हैं कि गीता क्या है। इसका सामान्य परिचय देते हुए श्रीमद् भगवद गीता भारतीय धार्मिक एवं दार्शनिक साहित्य की अमूल कृति है। वेदों एवं उपनिषदों की विचारधारा स्फटिक की तरह उज्जवल होकर गीता में व्यक्त हुई है। यह अध्यात्म विद्या अर्थात ब्रह्म ज्ञान का अपूर्व ग्रंथ है। कर्म योग के दर्शन का तो गीता अद्वितीय ग्रंथ है। भगवत गीता भारत के सुप्रसिद्ध महाकाव्य महाभारत के भीष्म पर्व का एक भाग है, जिसमें भीष्म पर्व के तेईसवें से लेकर चालीसवें तक कुल अठारह अध्याय हैं। इसके रचयिता का नाम स्पष्ट रूप से तो नहीं ज्ञात है, किंतु महाभारत के संकलनकर्ता व्यास को ही गीता की रचना का श्रेय दिया जाता है। वास्तव में अपनी विषय वस्तु की दृष्टि से यह अपने आप में इतनी पूर्ण है कि महाभारत का अंश होते हुए भी इसे एक पूर्ण ग्रंथ की संज्ञा दी गई है। यह कोई गुहा ग्रंथ नहीं है जो विशेष रूप से दीक्षित लोगों के लिए ही लिखा गया हो और जिसे केवल वे ही लोग समझ सकते हों, बल्कि एक लोकप्रिय काव्य है। अधिकृत पद संज्ञा की दृष्टि से गीता को उपनिषद कहा जाता है। यद्यपि गीता हमें प्रभावपूर्ण और गंभीर सत्य का दर्शन कराती है, यद्यपि यह मनुष्य के मन के लिए नए मार्ग खोल देती है, फिर भी यह उन मान्यताओं को स्वीकार करती है जो अतीत की पीढ़ियों की परंपरा का एक अंग है और जो उस भाषा में जमी हुई है जो गीता में प्रयुक्त की गई है। अब आइए भगवत गीता की मूलभूत शिक्षाएं क्या हैं उसके बारे में थोड़ा प्रकाश डालते हैं, फिर जो उनकी शिक्षाएं हैं उसके बारे में संक्षेप में बताते हैं। भगवत गीता महाभारत की भांति विविध शिक्षाओं से युक्त है। संपूर्ण गीता वस्तुतः शिक्षाओं का एक भंडार है। अर्जुन जो कि युद्ध के मैदान में अपने भाई बंधुओं तथा परिवार के लोगों को देखकर किंग कर्तव्य विमूढ़ हो जाता है, उसे समझ नहीं आता है कि अब हम क्या करें। उसे भगवान कृष्ण ने समझाते हुए जो शिक्षाप्रद उपदेश दिए हैं वही तो गीता है। गीता की शिक्षा सरल भाषा में तथा सर्वजनोपयोगी है। गीता की प्रमुख शिक्षाओं को हम आपके लिए इस वीडियो के माध्यम से संक्षेप में बताने का प्रयास कर रहे हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो, हमारा कॉन्सेप्ट अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको तरह-तरह की वीडियो मिलती रहे।
तो गीता की जो प्रमुख शिक्षाएं हैं उनके बारे में आज हम जानते हैं। नंबर एक, सबसे पहली गीता की शिक्षा है कर्तव्य पालन। गीता मनुष्य को कार्य करने की शिक्षा प्रदान करती है। किंग कर्तव्य विमूढ़ अर्जुन को देखकर कृष्ण ने प्रथम शिक्षा यही दी थी कि कार्य करो, फल का विचार मत करो। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। गीता की प्रमुख शिक्षा यही है कि कठोर दुख और विपत्ति में भी अपने कर्तव्य और धर्म से नहीं हटना चाहिए। निष्काम कर्म की प्रेरणा ही गीता की मुख्य शिक्षा है। नंबर दो, गीता की नंबर दो शिक्षा में बताया गया है कि ईश्वर भक्ति की प्रेरणा। इस शिक्षा में हमें बताया गया है कि ईश्वर की भक्ति कैसे की जाती है। दूसरी महत्वपूर्ण शिक्षा जो गीता हमें प्रदान करती है वह है ईश्वर भक्ति। मनुष्य को आस्तिक होना चाहिए तथा भगवान का भजन करना चाहिए। गीता में अर्जुन को भगवान कृष्ण ने भगवत भक्ति की सत्प्रेरणा प्रदान की है। भगवान कृष्ण ने स्पष्ट कहा है, पत्र, पुष्प, फल, जल आदि जो कुछ भक्ति भावना पूर्वक उपहार में देते हैं मैं प्रसन्न होकर ग्रहण करता हूँ। इसलिए गीता में ईश्वर भक्ति की भी प्रेरणा दी गई है। तीसरी शिक्षा है सहिष्णुता व सार्वभौमिकता। गीता मानव को सहिष्णु बनने की प्रेरणा देती है। गीता की स्वयं की शिक्षा भी सहिष्णुता और सार्वभौमिकता से ओतप्रोत है। नंबर चार, आलस्य त्याग व कर्मठ बनने की प्रेरणा। भगवत गीता मानव को यह शिक्षा देती है कि उसे परिश्रम से कभी नहीं घबराना चाहिए। गीता मानव को प्रेरणा प्रदान करती है। गीता में कर्म से विमुख होना निंदनीय बताया गया है और कहा गया है कि जो लोग जीवित रहते हुए भी कर्म से भागना चाहते हैं वे वास्तव में मरे हुए के समान हैं। पांचवी शिक्षा दी गई है समस्याओं से संघर्ष करने की प्रेरणा। गीता मानव को सतत संघर्ष करने की प्रेरणा देती है। संघर्ष मानव से नहीं अपितु जीवन में आने वाली कठिनाइयों व समस्याओं से है। गीता की यह प्रमुख शिक्षा है कि कैसी भी कठिन से कठिन स्थिति क्यों न सामने हो, मानव को उसका डटकर मुकाबला करना चाहिए। गीता की छठी शिक्षा क्या है? माया मोह में फंसे मानव को मार्गदर्शन प्रदान करना। गीता वर्तमान भौतिकवादी मानव के लिए विशेष महत्व रखती है। यह माया मोह में फंसे इस युग के मानव को समता के भाव की शिक्षा प्रदान करती है और विश्व बंधुत्व की प्रेरणा देती है, जैसे वसुधैव कुटुंबकम। गीता की सातवीं शिक्षा है पूर्ण समानता की प्रेरणा।
गीता में पूर्ण समता व समत्व भाव की शिक्षा प्रदान की गई है, क्योंकि सब प्राणियों में एक ही ईश्वर व्याप्त है, अतः सबको समान समझना मानव का कर्तव्य है। गीता वस्तुतः एक विश्व दर्शन है। इसकी शिक्षाएं अर्जुन के समान किंग कर्तव्य विमूढ़ हुए प्रत्येक मानव के लिए मार्गदर्शक हैं। गीता अपने आप में एक सदाचार संहिता है। इस तरीके से हमने आपको गीता की प्रमुख प्रमुख शिक्षाओं को सात भागों में डिवाइड करके आपको बताने की कोशिश की है। वैसे तो गीता के बहुत सारे टॉपिक हैं, एक एक करके हम आपको सभी टॉपिक के बारे में बताएंगे, लेकिन आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जो चतुर्दश यज्ञ के बारे में बताया गया है। आज हम उसी के विषय में चर्चा करेंगे। गीता में वर्णित चतुर्दश यज्ञ के बारे में हम आपको बता रहे हैं। चतुर्दश मतलब दस और चार, चौदह यज्ञ बताए गए हैं गीता में। तो आइए जानते हैं कि गीता में किन किन चतुर्दश यज्ञ की चर्चा की गई है। इस वीडियो में हम गीता में वर्णित चतुर्दश यज्ञ का वर्णन बताएंगे। यद्यपि तृतीय अध्याय में यज्ञ से तात्पर्य हवन से प्रतीत होता है, क्योंकि उससे वर्षा होती है, परंतु भगवान यज्ञ को व्यापक अर्थों में प्रस्तुत करते हैं। चौदह यज्ञों का वर्णन संक्षेप में इस प्रकार से है। नंबर एक, द्रव्य यज्ञ। द्रव्य यज्ञ का मतलब होता है, इस यज्ञ में द्रव्य का मतलब होता है धन धान्य। तो इस यज्ञ में धन धान्य वस्त्र आदि संपत्ति को ईश्वर की प्रीत्यर्थ दान, धर्म और परोपकारी कार्यों में खर्च करना होता है। इस यज्ञ का मतलब है कि आप जो भी धन धान्य वस्त्र आदि संपत्ति को जो भी आप कमाते हैं, ईश्वर के लिए उसको दान करें और धर्म और परोपकार में लगाएं। नंबर दो, देव यज्ञ। इस यज्ञ में देवताओं के लिए जड़ द्रव्यों का हवन किया जाता है। ज्ञानेन्द्रिय यज्ञ। इस यज्ञ में ज्ञानेन्द्रियों के संयम का अभ्यास अर्थात इंद्रियों को विषयों से रोकना होता है कि हमारी इंद्रियां विषयों में आसक्त न हो जाएं। नंबर चार, विषय यज्ञ। विषय यज्ञ का मतलब है इस यज्ञ में इंद्रियों के द्वारा उन्हीं विषयों का सेवन करना है जो यज्ञ वशिष्ठ हों। नंबर पाँच, स्वाध्याय यज्ञ। स्वाध्याय मतलब अपने आप अध्ययन करना। अर्थ ज्ञान सहित धर्म ग्रंथों के पढ़ने का अभ्यास होता है। वेद अध्ययन, स्तोत्र पारायण आदि। इस तरीके के अर्थ ज्ञान सहित धर्म ग्रंथों को पढ़ने का अभ्यास करना चाहिए। नंबर छः, प्राण यज्ञ। गीता में प्राण यज्ञ का मतलब है अपान, व्यान, उदान और समान, इन चारों को प्राणवायु में हवन करना अर्थात पूरक प्राणायाम करना होता है। अपान यज्ञ। अब अपान यज्ञ क्या होता है कि प्राण, व्यान, उदान और समान, इन चारों को अपान वायु में हवन करना अर्थात रेचक प्राणायाम करना होता है।
फिर नंबर आठ, प्राणापान यज्ञ। प्राणापान यज्ञ क्या होता है? शरीर में दोष रहित, शरीर में दोष रहित हुई शुद्ध प्राणवायु को स्थिर, स्वस्थ और शांत करना, सम प्रमाण में रोककर आभ्यंतर या बाह्य कुंभक प्राणायाम करना, ये प्राणापान यज्ञ गीता में बताया गया है। नंबर नौ, अंतर प्राण यज्ञ। इंद्रियों को चेतन करने वाली प्राण शक्ति को आहार के संयोग से वश में करना होता है। नंबर दस, योग यज्ञ। बुद्धि योग अर्थात कुशलता से निष्काम कर्म करना। बुद्धि योग से, चिंतन मनन से और कुशलता से निष्काम कर्म, किसी फल की कामना से नहीं, निष्काम कर्म करना अथवा अष्टांग योग का साधन करना, ये यज्ञ गीता में बताया गया है। नंबर ग्यारह, तपो यज्ञ। व्रत उपवास या अहिंसा आदि तीक्ष्ण व्रतों द्वारा शरीर मन को शुद्ध और पवित्र या स्वधर्म पालन करना होता है। तपो यज्ञ में गीता में ये बताया गया है। नंबर बारह, जप यज्ञ। जप यज्ञ का मतलब है वाचिक, उपांशु, मानसिक ध्यान या अनन्य जप करना होता है। नंबर तेरह, इंद्रिय प्राण यज्ञ या कर्म यज्ञ। इंद्रियों की चेष्टाओं और प्राणों के व्यापार को रोककर मन को आत्मा में एकाग्र करना या इंद्रियों की चेष्टा और मन के व्यापार को ज्ञान से प्रकाशित परमात्मा में स्थिर रूप योग में लगाना होता है। मतलब सब इंद्रियों को वश में करके केवल एकाग्र होकर के परमात्मा में स्थित रूप योग में मन को लगाना होता है। आखिरी यज्ञ है नंबर चौदह, ज्ञान यज्ञ या ब्रह्म यज्ञ। सब कुछ ब्रह्म रूप समझकर सर्वदा सर्वत्र समस्त क्रियाओं में, सर्वथा क्रियाओं में सर्वथा ब्रह्म का अनुभव करना, यही ब्रह्म यज्ञ में बताया गया है कि सब तरफ क्या है, सब तरफ हर कण कण में ब्रह्म है, परमात्मा है। यही समझना इस गीता में बताया गया है। ये वीडियो आपको कैसी लगी ये आप हमको कमेंट्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।